इसराइल गाजा में हमास की कमर तोड़ रहा है लेकिन इरान जबानी जमाखर्श के अलावा कुछ नहीं कर पा रहा इसराइल हर रोज हमास खत्म करने की तरफ बढ़ रहा है लेकिन बेबस इरान हात मल रहा है ये वही इरान है जिसने 40 साल पहले इस्राइल के खात्मी की कसम खाई थी आपको बता दे कि इरान चाहा करके भी कुछ नहीं कर पा रहा है तो उसकी वज़े है ये तस्वीर आप ये जो तस्वीर देख रहे हैं वो एक अमरीकी परमाणू पंडूबी की है जो मिस्त्र के स्वेज नहर में पानी के सतह पर दिख रही है अमेरिका ने पांच नवेंबर को कहा था कि उसने अपना गाईड़ मिसाइल से लैस पंडूबी पश्चिम एशिया में भेज दिया है जाहिर है अमेरिका ने अपने घातक परमाणू पंडूबी की तस्वीर जारी करके इरान और इसके साथियों को साफ चेतावनी दी है कि वो इसराइल हमास युद्ध से दूर रहें वरना नतीजा बुरा और सिर्फ बुरा ही होगा सबको मालूम है कि इस इलाके में अमेरिका पहले ही अपने दो विशाल विमान वाहक युद्ध पोत तैनात कर शुका है अमेरिका, इरान को साफ साफ चेतावनी दे रहा है कि इसराइल हमास की युद से दूर रहो और अपनि साथियों यानि हेजबुल्ला और हूती को भी इसецे दूर रखो वरना मारे जाओंगे हाली के दिनों में हेजबुल्ला ने लेबनान से और हूती ने यमन से इसराइल पर छिट पुट रॉकेट डागे थे इरान समर्थित आतंकवादी संगठनों ने इराक और सीरिया में अमेरिकी अड़ों पर छिट पुट हमले भी किये थे लेकिन अमेरिका ने इराक और सीरिया में पलटवार करके इन हमलों का जवाब दिया और इरान और उसके साथियों को साफ कह दिया कि अब अगर आगे कुछ किया तो परड़ाम बुरा होगा सवाल ये है कि अब इरान क्या करेगा इरान वर्षों से इस्राइल को खतम करने की कस्में खाता आया है लेकिन इस्राइल रोज हमास के कमांडरों को जहनुम पहुँचा रहा है ये वही कमांडर्स हैं जिने इरान ने बड़े जतन से पैसा, हतियार और ट्रेनिंग दे कर खड़ा किया था जैसे जैसे इस्राइल हमास को घेरता जा रहा है, वैसे वैसे इरान की बेचैनी बढ़ती जा रही है इस्राइल हमास को नेस्ता नाबूत करने पर तुला है अब क्या करेगा इरान? क्या इरान इस्राइल को बरबाद करने की अपनी कस्म को पूरा करेगा? अपने साथ ही हिजबुल्ला, हूती और हमास के साथ की अपने वादे निभाएगा या इरान अपना मूझ छुपा लेगा आपको बता दें कि इस्लामिक जगत में इरान दश्रकों से इसराइल को तबाह करने की बाते करता है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अलीख हमनेई ने जनता के सामने जब भी आने का काम किया है तो लगबग हमेशा वो सिर्पर काले और सफेद रंग का चेक का फलीस्तानी काफिये पहने रहते हैं ये दिखाने के लिए कि वो फलीस्तानीों के दोस्त हैं और इसराइल के दिश्मन हैं इरान के सैनिक कमांडर हमेशा दावा करते आये हैं कि उन्होंने लेबनान में हजबुल्ला, यमन में हूती और गाजा में हमास को खतरनाख हतियार और ट्रेनिंग दे कर उन्हें इसराइल के खिलाफ युद्ध के लिए तयार किया यही वज़े है कि जब 7 अक्टूबर को हमास ने इसराइल पर हमला किया था, तो इरान के अधिकारियों ने इसे एक महानुपलब्दी बताया था अब उसी इरान के सामने उसके चहेते हमास को तबाह किया जा रहा है, लेकिन इरान कुछ नहीं कर पा रहा, कितना बेबस नजर आ रहा है इरान हमास इसराइल युद्ध ने इरान के सामने एक बड़ा धर्म संकट खड़ा कर दिया है धर्म संकट इसलिए क्योंकि पश्चिम एशिया में इरान को इसराइल के विरोधी का धुर माना जाता है अब क्या करेगा इरान? क्या इरान अपनी इज़त बचाने के लिए युद्ध में कूदेगा या अपना मूँ छुपा लेगा? अगर उसने अपना मूँ छुपाया तो उसकी इज़त को बटा लग जाएगा इरान अब तक सिर्फ पैंतरेबाजी कर रहा है इरान से आ रही खबरों के अनुसार इरान युद्ध में कूदना नहीं चाहता जानकारों के अनुसार अगर इरान युद्ध में कूदा और लडाई लंबी चली तो इसराइल इरान के साथ हैजबुल्ला और हूती को गहरी चोड़ दे सकता है और इरान की वज़े से खुदा ना खास्ता अमरीका इस युद्ध में कूदा तो इरान और उसके साथियों को भारी नुकसान उठाना पर सकता है। इरान की कुर्द सेना और हिजबुल्ह दोनों का मानना है कि अगर इसराइल हमास को खतम करने में सफल हो गया तो फिर वो उन दोनों का ही रुक करेगा। इसराइल हमास को रौन रहा है। ऐसे में यदि इरान फलिस्तान के समर्थ में इसराइल के खिलाफ मैदान में नहीं उत युद्ध में कूदे या युद्ध से अपनी आखे फिर ले। यदि एरान युद्ध में कूदेगा तो हो सकता है कि उसकी एक बहाँ कट जाए और यदि वो युद्ध में नहीं कूदता तो ये तैह है कि युद्ध के बाद उसे उस इलाके में अपना चेहरा दिखाना यूर पॉलिटिक्स देख सकते हैं। इसके लिए आपको youtube.com पर जाकर slash at the rate your politics only पर टाइप करना पड़ेगा। इसे देखें और सब्सक्राइब करें। नमस्कार।